Hey guys, welcome to Knowledge Treasure Hunters. जसना कि आप सभी को पता है कि हमने एक सीरीज स्टार्ट की थी. Yes, the series was of environment, जिसमें हम शंकर आई इस बुक को कम्प्लीट कर रहे थे. Guys, हमने chapter 1, 2, in fact chapter 3, जो कि most toughest chapter हमें लगता है और सबसे जादा lengthiest chapter लगता है, वो भी कम्प्लीट कर दिया है. तो आज क्या करना है, आज हमें continue करना है, और even हम बोले तो ये सही रहेगा कि हमें start ही करना है अपना chapter number 4. Chapter number 4, जिसमें हम aquatic ecosystem के वारे में सारी knowledge को gain करने वाले हैं. Guys, जैसे कि ecosystem तो हमें पता ही, जो कि हमने chapter number 1 में complete किया था, देखा था, कि ecosystem क्या होता है, उसके बाद में हमने उसके functions देखे थे, उसके बाद में हमने terrestrial ecosystem भी देख लिया था. अब आज बात करेंगे aquatic ecosystem की. Ecosystems consisting of water as the main habitat are known as aquatic ecosystem. जैसे कि आपने terrestrial ecosystem में देखा था, कि जिसमें क्या होता है, लैंड, आपका main घर होता है, आपके organisms का, उसको हम terrestrial ecosystem भोलते थे. सेम बैसे ही, जब घर, जो आपका main habitat है, वो water हो, मतलब क्या, जो आपके organisms है, वो अब कहां रहेंगे, water में. ठीक है, तो main उनका जो habitat है, उनका जो रहने की place है, वो रहेगा पानी. तो जब ऐसा होता है, कि पानी में आपका जो organisms है, चाहे वो plants हों, चाहे वो animals हों, वो पानी में रह रहे हैं, तो उस ecosystem को हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं, aquatic ecosystem. जैसे कि नाम से भी वैसे पता चली ही रहा है, aquatic means क्या होता है, कि पानी से related है, तो aquatic ecosystem क्या है, कि ऐसा ecosystem जहां पर क्या है, पानी रहने की जगए है, ओके. Then aquatic ecosystems are classified based on their salt content, अब जैसे कि हमने terrestrial ecosystem में देखा था, कि desert थे, forest थे, grasslands थे, यह सब हमने देखा था, ऐसे aquatic ecosystem के भी अलग-अलग कई सारे types हैं, उनको हमने कैसे divide किया है, तो हमने divide किया है, किस वैसिस पे, कि जो पानी है, उसमें salt कितना मिल रहा है, Salt के content के vases पे हमने aquatic ecosystem को divide किया है, जब divide किया है, तो कितने तरीके से डिवाइड किया है, तो तीन तरीके से हमने क्या किया है, aquatic ecosystem को divide किया है, पहला है fresh water ecosystem, दूसरा marine ecosystem और तीसरा brackish ecosystem, अब इसमें जब हमने यह बात कही रखी है कि हम क्या तक मिल जाए नमक अगर मिल रहा है तब भी हम उसको fresh water ecosystem ही बोलेंगे condition क्या है कि भई जो नमक है वो 5 ppt से कम होना चाहिए इसके क्या example हो सकते हैं तो example में इसका आजाएगा lakes, ponds, pools, springs, streams, rivers ये सब fresh water ecosystem के अंडर आते हैं next talking about the marine ecosystem, marine ecosystem का limit क्या है कि भई जब 35 ppt से ज़्यादा 35 ppt से जब ज़्यादा salt content मिलेगा पानी में तब हम उसको बोल देंगे कि ये तो marine ecosystem है जैसे कि आपका sea हो गया, ocean हो गया, ये सब marine ecosystem आता है मतलब क्या, अगर 5 से कम है, तो तो fresh water है, 35 से ज़्यादा है, तब आपका marine रहता है तो भी brackish कहाँ पर आएगा, तो brackish आता है इस दोनों के बीच में अगर 5 से ज़्यादा है, 35 से कम आपका salt content है, ठीक है, 5 ppt से 35 ppt के बीच का अगर salt content होता है तो हम उसको बोल देते हैं, brackish water ecosystem, जैसे कि यहाँ पर क्या आजाएगा, salt marshes आजाएंगे, asuries आजाएंगी, deltas आजाएंगे, man groups आजाएंगे, swims आजाएंगे, ये सब क्या हैं आपके aquatic ecosystem जो की brackish है अब बात करते हैं aquatic organism की, कि भाई अब जो aquatic ecosystem है, उसमें कौन-कौन सी organisms मिलते हैं The aquatic organisms are classified on the basis of their zone of occurrence and their ability to cross these zones जो आपके aquatic organisms हैं, इनको हमें divide कर रखा है किस बेसिस पे, कि किस zone में ये मिल रहे है, कि ये मिलते कहा है और जहां ये मिल रहे हैं, उस zone को क्या ये पार कर पा रहे है, कि नहीं कर पा रहे है और अच्छे से आगे भी समझते हैं इसको The organisms both, flora and fauna in the aquatic ecosystem are unevenly distributed but can be classified on the basis of their life form or location into five groups जो organisms हैं, चाहें वो flora हों और fauna हों अब भी flora और fauna क्या होते हैं? तो ये हमने अपने previous वीडियो में बहुत अच्छे से इसको देखा था कि क्या होता है flora, क्या होता है fauna इसको याद करने की trick भी हमने देखी थी अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो फिर आप ले लेस्ट में जाकर उसको देख लिए तो चाहे वो flora हो, चाहे वो fauna हो दोनों ही organisms हैं वो unevenly मिलेंगे कहीं पर ऐसा होगा कि बहुत जादा आपको organisms मिल रहे हैं कहीं पर बहुत जादा flora, कहीं पर बहुत जादा fauna मिल रहे हैं कोई area ऐसा होगा जहां पर बहुत कम quantity में मिलेंगे ऐसा नहीं है कि हर जगे बराबर बराबर बटे हुए हैं ऐसा बिलकुल नहीं है लेकिन फिर भी हमने इनको पांच ग्रूप में डिवाइट कर रखा है जिसमें से पहला है आपका नियूस्टर्ण नियूस्टर्ण कौन होते हैं? इस आर अनटेज्ट ओर्गेनिजम्स विच लिव एट दा येर वाटर इंटरफेस पानी और हवा जहां पर मिलते हैं पानी और हवा जहां पर मिलती है पानी जो हम देख रहे हैं उसे के ऊपर ये तैरते हुए होते हैं तो इनको हम बोलते हैं नियूस्टर्ण नियूस्टर्ण मीज़ क्या है? कि ऐसे और्गेनिजम्स हैं ऐसे प्लांट्स हैं जो कि ऐसी जगह पर मिल रहे हैं यह surface है, उपर से हवा इनको मिल दे ही नीचे से पानी, उसके बीच में यह मिलते हैं हमें, floating रहते हैं, जैसे कि lotus, lotus क्या नीचे डूबा हुआ तो नहीं होता है, पानी के उपर मिलता है और हवा उपर से मिलते हैं, तो यह क्या है, newstone है, Some organisms spend most of their lives on the top of ear water interface, such as water striders, while other spend most of their time just beneath the ear water interface, and obtain most of their food within the water, for example, beetles and pecsillars, So, some organisms are such as the water, which are on the top of the water, like you have water strider, but there are some such things, which are very low, not only the water, The water will stay below the bottom of the water, but the water will stay below the bottom of the water, so what is it, the water interface is below the bottom of the water, करें में नहीं होंगे, तो यह कैसे है, इनको आप example में ले सकते हो beetles को, back swimmers को, युकि आप उपर अगर खड़े होकर देखो तो आपको वो दिख जाएंगे, क्यों दिख जाएंगे, क्यों दिख जाएंगे, और नीचे पानी के गहराई में नेक्स केटिगरी हमारी है पैरिफाइटन, पैरिफाइटन क्या होते हैं, पैरिफाइटन कौन से होते हैं, ये वो ऑर्गिनिसम्स होते हैं, जो खुद तो मिट्टी में एटेज्ड नहीं होते बल्कि ये क्या करते हैं? जो आपके ऐसे प्लांट्सों मिट्टी में एटेश्ड हैं, मिट्टी में ऊगे हुए हैं, जमीन के अंदर, पानी के अंदर, मिट्टी में ओगे हुए प्लांस होते हैं, उनकी स्टेम्स पर ही अटेस्ट होते हैं, यह वो होते हैं, मतलब क्या है, खुद तो पानी के अंदर होंगे, लेकिन इनकी जो रूट्स हैं, या फिर यह खुद, जो आपके पानी के नीचे के मि इस पर periphyton टेस्ट हो जाते हैं जैसे कि इन में है सैसिले एल्गी और इसके जो भी एसोसेटेड़ गुरूप है अनिमल्स के वो सब इसमें आजाते हैं जैसे कि इस आपकी इमेज में दिख भी रहे हैं कुछ यह एल्गी है सैसिले एल्गी थर्ड क्याटिगरी है प्लैंक्टन प्लैंक्टन मोस्ट कॉमन नाम है हम सबने इसके बारे में पढ़ा है और इसके बारे में हम सबसे ज़्यादा सुनते हैं निउस्टन हो सकता है ना सुना हो पैरिफार्टन हो सकता है ना सुना हो लेकिन प्लैंक्टन अगर हमने plants like algae, phytoplankton and animals like crustaceans and protozoans, zooplankton found in all aquatic ecosystems except certain swift moving waters. जो plankton है, इसमें आपके plant भी आएंगे, इसमें आपके animals भी आएंगे, लेकिन कैसे होंगे? Microscopic होंगे, microscope की मदद से ही हम इनको दीख सकते हैं, जैसे कि algae हो सकती है, zooplankton हो सकते हैं, crustaceans हो सकते हैं, protozoans हो सकते हैं, कहां मिलेंगे ये? तो ये हमें हर जगे मिल जाएंगे, जितने भी aquatic ecosystem है, सारे aquatic ecosystem में मिलेंगे, लेकिन ऐसी जगे नहीं मिलेंगे, जहां पर पानी जो है, बहुत तेज भेहरा है, अगर पानी भेहता हुआ है, उसकी speed ज़्यादा है, तो बहां पर हमारे जो plankton है, वो नहीं मिलेंगे, ऐसा क्यों है? क्योंकि इनकी locomotory power जो है, इनकी जो movement की power है, moving power है, वो limited होती है, यह जो है, बहुत जल्दी move नहीं कर पाते हैं, जब यह move नहीं कर पाएंगे, और तेज भानी भेहरा होगा, उसके साथ में भेहर नहीं पाएंगे, तो क्या होगा, फिर यह मर जाएंगे, इसलिए भाबर मिलते ही नहीं है, यह लिखा हुआ भी है, क्या लिखा है, कि दा लोको मोटरी power of the planktons is limited, so that their distribution is controlled largely by currents in the aquatic ecosystem, तो अगर पूछा जाएं, कि ऐसे कौन से आपके organisms हैं, aquatic organisms हैं, जिनकी लोको मोटरी power limited होती है, तो वो आपके होते हैं, next is necton, this group contains animals which are swimmers, अब necton में कौन आएंगे, necton में वो सारे animals आजाएंगे, जो कि आपके swimmers हैं, तो ध्यान रखने की चीज़ तो यह हैं कि यहाँ पर plants नहीं हैं, यहाँ पर सारे के सारे animals हैं, और वो भी कौन से, जो कि swim कर सकते हैं, the nectons are relatively large and powerful as they have to overcome the water currents, अब पानी जो है, उसके बहाव उसके जो current है, उसकी स्पीड है, उससे इनको जीतना पड़ेगा, उसको ऑबरकम करना पड़ेगा, तो ज़रूरी है कि उसकी स्पीड जो है, उसकी force जो है, उसको यह काट पाए, इसलिए यह ज्यादा strong होते हैं ये strong होते हैं बड़े होते हैं और powerful होते हैं जिससे कि जो पानी का भाव है उससे ये जीच सके तभी तो ये आगे move कर पाएंगे वरनाब पानी अगर तेज बहिरा है इनके अंदर इतनी只 power नहीं तो पानी फावर भाव तो पानी बहरा है उसमें भी रुखे रहें खुद को यह जहां चाहते हैं बहां मूव कर सके उसके लिए इनको चाहिए कि यह पावर्फुल हो जिससे कि वो जो फोर्स सामने से पानी की आ रही है उसको यह ओवरकम कर सके इसलिए नेक्टन आपके बड़े भी होंगे और मूटे मूटे कीड़े मुकॉरे जो की आपके स्वीम कर सकते हैं वो भी आएंगे और आपका जो बड़े बड़े आपके अनिमाल सा जैसे कि ब्लू विल तक ब्लू वेल है डॉल्फिन है जो वे फिश्रेस है वो सब भी नक्टन के अंदर आ जाएंगी इवन ऑक्टोपस भ लास्ट कौन सा है लास्ट काटिगरी हमारी है वेंतोस वेंतोस क्या है वेंतोस वेंतोस वो ओर गिनिजम्स होते हैं जोकि बैठे रहते हैं इसे याद हम कर सकते हैं कि वेंथोस कौन से हैं जो कि आपकी सी फ्लोर पर बैठे रहते हैं ठीक है वेंथक और पानी जो है उसके बिलकुल सते पर पूंच जाओगे या फिर जो भी चाहिए रिवर हो पॉंड हो नीचे बिलकुल नीचे वाटर वकोल नीचे जहां पर मिटी म मिलेगा बहां पर जो बैठे हुए आपको और्गनिजम मिलेंगे वहीं होते हैं आपके और वैंथोस और जितने भी एक्विटिक एको सिस्टम हैं उन सब में बहुत ज्यादा वैंथोस मिलते हैं ना टॉकीं अबरवड एकोसिस्टम में लिमीटिंग दा परॉडड़किविटी एकोटिविटी ऑफ चाहति हैं मतलब कि ऑसे कौन दिर्सडी एकोसिस्टम में कितने आनिमल Мेंवल मिलेंगे कितने हम सी कौन से factors होते हैं तो कई सारे factors हैं जिनको हम अब आगे देखने वाले हैं Sunlight and Oxygen are the most important limiting factors of the aquatic ecosystems whereas moisture and temperature are the main limiting factors of the terrestrial ecosystem तो जैसे कि हमने अपने पहले जब हम terrestrial ecosystem पढ़ रहे थे तो उस वीडियो में हमने ये देखा था क्या देखा था कि terrestrial ecosystem में दो main factors थे जो कि सब कुछ decide कर रहे थे कौन थे वो वो थे moisture और temperature तो बैसे ही हमारे aquatic ecosystem में भी दो factors हैं जो कि decide करेंगे कि कितने animals मिलेंगे कौन से animals मिलेंगे कितने plants मिलेंगे कौन से plants मिलेंगे सब decide करेंगे दो factors तो क्या वो factors आपके moisture और temperature ही होंगे तो answer है no यह factors वो नहीं है, यहाँ पर factors आपके बदल जाते हैं, कौन से factor हो जाते हैं आपर, तो यहाँ पर factor होते हैं आपके sunlight और oxygen, ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं वह इस sunlight की, sunlight कैसे determine करेगी कि कौन से plants मिलेंगे, कितने मिलेंगे और कौन से animals और कितने animals, Sunlight penetration rapidly diminishes as it passes down the column of water, the depth to which light penetrates a lake, determines the productivity of aquatic habitats, तो sunlight जो है, sunlight आपकी उपर सत्य पर, यह तो common sense लगा, जो उपर जो है, पानी है, ठीक है, तो पानी में सबसे उपर क्या होगा, सबसे ज़्यादा sunlight पहुचेगी, फिर नीचे जितनी गहराई पर पानी आप जाओगे, तो बहीं पर जितनी गहराई होती जाएगी, तो sunlight क्या होगी, कम पहुचती जाएगी, तो उपर क्या होगा, सबसे ज़्यादा sunlight मिल रही है, तो productivity भी आपकी ज़्यादा होगी, नीचे जब sunlight पहुचेगी ही नहीं, तो बहाँ पर productivity क्या हो जाएगी, लो हो जाएगी, अब इसमें भी हमने क्या किया है, हमने तो जोन्स वाट रख रही है, aphotic zone, photic zone कौन से होती है, photic zone वो है, जिस जहां तक आपका क्या रहता है, sunlight पोँच रही होती है, aphotic zone जहाँ पर sunlight नहीं पोँचती है, उसको हम aphotic zone बोलते हैं, इसको और डिटेल में चलुट पढ़ लेते हैं, पहले बात करेंगे, photic zone की, it is the upper layer of aquatic ecosystems up to which light penetrates and within which photosynthetic activity is confined तो यह उपरी सटे होती है ठीक है उपरी आपकी लियर है aquatic ecosystem में जहां तक आपका sunlight पहुचती है और जब sunlight पहुचेगी तो बहाँ पर photosynthesis की process भी होगी the depth of this zone depends on the transparency of water अब भई किसी भी water body में कहां तक photic zone होगी कहां से photic zone start होगी क्या यह सब में एक जैसी होती है तो बिल्कुल नहीं यह सब depend करता है कि पानी आपका कितना transparent है जितना ज़्यादा transparent पानी होगा उतनी ज़्यादा नीचे तक आपकी sunlight पहुच पाएगी तो उतनी पानी होता है बहाँ पर आपकी फोटिक जोन बहुत कम होती है बोथ photosynthesis and respiration activity takes place अब फोटिक जोन में क्या हो रहा है sunlight नीचे पहुच रही है sunlight नीचे पहुच रही है तो photosynthesis भी हो रहा है और साथी साथे वहाँ पर animals भी रह रहे होंगे तो वह वहां से respiration भी को करते है तो photosynthesis भी हो रहा है respiration भी हो रहा है क्या हो रहा है कि oxygen बन भी रही है और आपकी oxygen का यूसल भी हो रहा है से co2 बन भी रही है और co2 का use यूजल अब को रही है फोटिक और इफोटिक zone is the lighted and usually well mixed portion that extends from the लेक सर्फेस डाउन तो वेर लाइट लेवल इस वन परसेंट अफ दैट अट अगर हम थोड़ी सैंटिफिकल ही बात करें थोड़ी हमें अगर फैक्ट्च्वल अपना आंसर बनाना है उसमें थोड़ा अच्छे से लिखना है तो उसमें क्या लिखना पड़ेगा हमें यह नह पड़ेगा कि वो पोर्षन जहां तक आपकी लाइट नीचे जा रही है वहां से वहां पर कितनी लाइट होनी चाहिए अगर नीचे आपकी जाते जाओ जाते जाओ और ऐसे पोर्षन आ जाता है जहां पर सर्फेस में चितनी लाइट पहुच रही है उसका एक परसेंट नी यहां पर जाएक पहुंछते जावत नहीं और इसा अफिंट को आपकी पैसे परुख जाओ जrou जहां पर चुसलत पर्पर आपकी परसेंटेज disability बिंटते हुपर जितनी मिल रही है उसका एक पर्सेंट जहां पर भी मिल रहहा है बस बहीं तक आपकी फोरिक जोन एक परषंट से कम नीचे पोँच रही है तो फोटिक जोन में नहीं आएंगी वह आखी फोटिक जोन में वहीं पर अगर कॉमन मैन है तो वह तो क्या बोलेगा कि बहुत 0 % जहां पर होगी पहां से फोटिक जोन इस्टार्ट होगा लेकिन ऐसा नहीं होता है हमने इंवार्में स्चार्ट हो जाएगा फोटिक जोन कहां से स्टार्ट होजाएगा जब 1% आपकी सरפेश से 1% आपकी जो light है वो मिलेगी ना टॉकिंग अबावड इफोटिक गोटिक pronounce ‫पोटिक जोन तो समझना आगा कि 1% जहां तक light पहुच रही है वह की फोटिक जोन लेकिन अफोटिक जोन कहां से स्टार्ट होगी अफोटिक जोन क्या होता है अब यह देख लेते हैं The lower layers of the aquatic ecosystems where light penetration and plant growth are restricted forms the aphotic zone अब जब उपर वाली layers हम नहीं देखी जहां पर sunlight मिल रही थी तो हम उसको क्या बोल रही थी खोटिक जोन आपर इसी लेएर जहां पर जहां पर फोर्ट लांट नीचे आ निए पा रहे हैं आ नहीं होगी तो यहां पर क्या होगा सिर्फ वर सिर्फ रेस्पिरेशन की ही प्रोसिस होगी क्योंकि यहां पर आपके आनिमल्स तो मिलेंगे ही बस प्लांट्स नहीं मिल रहे हैं प्लांट्स नहीं होगी लेकिन अनिमल्स तो है जब वो है तो रेस्पिरेशन तो करेंगे ही इ लेकिन यहाँ पर photosynthesis नहीं होता है, क्यों नहीं होता है, क्यों नहीं होता है, क्यों आपको पता है, a photic zone is positioned below the littoral and photic zone to bottom of the lake, where light levels are too low for photosynthesis, तो a photic zone क्या होती है, a photic zone आपको photic zone के नीचे मिलेगी, ऐसे area में जहाँ पर जो आपका light है, sunlight इतनी ही काम होती है, या फिर होती ही नहीं है, कि photosynthesis हो सके, respiration occurs at all depths, so the a photic zone is a region of oxygen consumption, अब यहाँ पर क्या हो रहा है, कि respiration तो होई रहा है, भले आपकी oxygen नहीं बन रही है, लेकिन oxygen जो हो है, वो consume तो हो ही रही है, क्योंकि यहाँ पर respiration हो रहा है, respiration आपका photic zone में भी होता है, a photic zone में भी होता है, इसे मतलब नहीं है कि sunlight आए या ना आए, respiration आपका हर लेवल पर हो सकता है, this deep, unlit region is also known as profundal zone, तो हो सकता है कि आपके जो exam है, उसमें aphotic zone में लिखकर आजाए, profundal zone, तो profundal zone भी कोई और zone नहीं है, वो भी aphotic zone ही है, aphotic zone का ही तूसरा नाम profundal zone है, और इस zone में, जब कि aphotic zone है, यहाँ पर क्या होगा sunlight नहीं आएगी, तो यहाँ पर अधेरा भी होता है, अब इन factors के बीच में हमें एक box निज़र आ रहा है, अपनी book में, जिसमें हमें बात की गई है winter kill की, तो यह winter kill क्या होता है, winter kill के लिए एक क्या है, phenomena है, क्या phenomena है यहाँ आपर देखते हैं, snow cover of ice on water body can effectively cut off light, plunging the waters into darkness, hence photosynthesis stops, but respiration continues, तो पहली बात तो winter kill ऐसे एरिया में होता है, जहां का temperature बहुत ज़्यादा लो होता है, जहां पर बहुत ठंड होती है, इतनी ठंड होनी चाहिए, कि जो आपके water body है, जो आपके lake हो गई, आपका जो ocean हो गया, sea हो गया, river हो गया, कुछ भी ऐसा है, कोई water body है, उसका पानी जम जाए उपर से, इतनी ज़्यादा बहाँ पर ठंड होनी चाहिए, तो ऐसे area जहां पर क्या हो रहा है, पानी उपर से जम जा रहा है, तो बहाँ पर क्या होगा, जब पानी उपर से जम जा रहा है, इसनो जम जा रही है, तो नीचे क्या होगा, अब इसनो से तो नीचे आपके sun light जाएगी नहीं, तो नीचे तो पानी है, उपर आपको बर्व जम चुका है, तो होता क्या है, कि उपर बर्व की बजए से, वहांबर फोटोसंतेसिस नहीं हो रही तो नीचे क्या हो रहा है कि अोक्सीजान नहीं बन रहे हैं लेकिन नीचे पानी में आपके अक्योर्टिक ओर्गिनिजान्स तो रह रही हैं तो क्या रे यहां उनको तो जो धान दीचिनugen के वो उसको consume कर लेते हैं, धीरे-धीरे क्या होता है, कि वो oxygen आपकी सारी खतम हो जाती है, नई oxygen बन नहीं बात है, तो फिर जब oxygen खतम हो जाती है, नई oxygen बन नहीं रही है, photosynthesis हो नहीं रही है, तो मचलियां अब oxygen नहीं होगा, तो क्या होगा, वो मर जाएंगी, तो जितनी भी fishes ह वो मर जाती है और हमें पता ही नहीं चलता है कि नीचे में क्या हो रहा है क्योंकि उपर तो हमें बस बर्फ जमी नजर आ रहे हैं तो फिर होता क्या है जब गर्मी आती है जब वो बर्फ पिगलती है बर्फ जब पिगले गी उपर की तब जो मरी हुई मचली जो की बर्फ की तीचे मशियां मर गई थी वो सब ऊपर आती है बहुत सारी मरी हुई मशनियां हमें उपर जब तैरती वी नज़र आती है उसी को बोल जाता है विंटर के लिए कैसे होता है अखरी विंटर्गिल हमने पूरी डिटेल पड़ लेकिन देखा नहीं कि आखरी विंटर्गिल कैसे होता है तो विंटर्गिल के आपका ये सामने इमेज नजर आ रही है यही है विंटर्गिल देखो इस पिक में क्या हो रहा है यतनी सारी मस्निया ये सारी जो गोटे का आपिंजेमर्फ था और यहां को नीचे मॉचलीयां मर चुकी थी निए कि हां इत trainings मुचली मर गई थी जब यहां पर अêsटर को बोलते हैं वंपर हम पढ़ रहे थे वैड्स को जिसमें था और फिर से बें पढ़ए था दूसरा factor क्या है दूसरा factor है oxygen oxygen पाने में कैसी मिलती है तो oxygen हमें मिलती है dissolved formula इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है dissolved oxygen in aquatic ecosystems oxygen is dissolved in water where its concentration varies constantly depending on factors that influence the input and output of oxygen in water तो जितने भी आपकी aquatic ecosystem है उन सभी में oxygen कैसी मिलेगी हवा की form में नहीं मिलेगी यह मिलती है पानी में dissolved अब कितनी मिलेगी यह कुछ factors पर depend करता है fresh water में जो average आपकी dissolved oxygen मिलती है वो होती है 0.001% इतनी ठीक है जो की 1.500 गुना कम होती है जो आपकी हवा में oxygen मिलती है उससे तो oxygen जो हवा में मिल रही है उससे 1.500 गुना कम oxygen आपकी पानी में गुली हुई मिलती है वो भी कौन सा पानी? fresh water oxygen enters the aquatic ecosystem through the air water interface and by the photosynthetic activities of aquatic plants अब भी question यह arise होता है कि अखिर यह oxygen पानी में जाती कैसे है तो oxygen पानी में एंटर करती है आपके तो तरीके से पहला तो direct जब air water interface हो रहा है जब पानी जो है उससे उपर तो हवा तो हवा तो हर जगे ही तो पानी से उपर जो हवा है जब पानी और हवा मिल रहा है तो बहां से oxygen एंटर कर जाती है दूसरा आपका जो आपका प्रोसेस है वो है photosynthetic का photosynthesis जब बहाँ पर हो रही है नीचे plants है वो photosynthesis कर रहे है sunlight आ रही है बहाँ पर photosynthesis हो रही है तो बहाँ पर oxygen उससे विए बन जाए तो इसलिए कि किसी भी पानी में कितनी oxygen मिलेगी वो भी dissolved यह किस पर depend करेगी कि किस speed से वहाँ पर photosynthesis हो रही है कितनी जादा photosynthesis हो रही है और दूसरी कि इयर वोटर इंटरफेस कितना बड़ा है कितने एरिया में ऐसा हो रहा है कि पानी जो है हवा से मिल रहा है तो जितनी तेज photosynthesis होगा जितनी ज्यादा एरिया में आपका इयर वोटर इंटरफेस सेल रहा होगा उतना ही आपको ज्यादा dissolved oxygen मिल जाएगे अब मिल तो गई एंटर कर लिया oxygen ने पानी में लेकिन अब यह बहार कैसे निकलती है आपका जो CO2 है वो कैसे बहार आता है oxygen कैसे बहार आती पानी से तो जैसे कि हमने देखा है पहली चीज हो वही यह वाटर इंटरफेस से जैसे एंटर कर रही वैसे बहार इन सब को क्या चाहिए होता है respiration करना होता है तो photosynthesis से आपकी एंटरी होती है oxygen की और respiration से बहार निकलती है The amount of dissolved oxygen retained in water is also influenced by temperature दूसरी चीज कि कितना आपका oxygen मिलेगा पानी में यह इस पर भी depend करता है कि पानी का temperature कितना है गरम पानी में oxygen कम गुलती है लेकिन बही पर अगर पानी जो है वो आपका ठंडा हो cold water हो तो बहाँ पर oxygen easily dissolve हो जाती है इसलिए जो आपका cold water होता है बहाँ पर ज़्यादा oxygen मिलेगी अगर हम बात करें गरम पानी की तो बहाँ पर कम oxygen मिलेगी अब जो है oxygen कम होती जाती है कोई बात नहीं बहुत कम हो जाती है जब oxygen जो है आपका 3 से 5 PPM तक पहुत जाए तब क्या होता है जितने वे organism है अब वो survive नहीं कर पाते हैं अब वो मरना सूब कर देते हैं वो जो जितनी oxygen है वो उनको sufficient हो नहीं पाती है उनकी दम गुड़ जाती है और वो सब मर जाते हैं नेक्स्ट फेक्टर है ट्रांस्पेरेंसी ट्रांस्पेरेंसी अफेक्ट्स एक्स्टेंट ऑफ लाइट पेनेटरेशन जैसे कि हमने पहले भी डिसकस करा था कि पानी जितना जादा ट्रांस्पेरेंट होगा उतनी जादा आपकी sunlight वहाँ पर पहुचेगी suspended particulate matter such as clay, silt, phytoplankton etc. make the water turbit अब उसमें अगर मिट्टी गोल दी जाए, silt हो या फिर आपके phytoplankton से मिल जाए तो पानी जो है वो कैसा हो जाएगा, turbit हो जाएगा वो गंदा हो जाएगा पानी जब गंदा हो जाएगा तो बहाँ पर आपकी जो sunlight है वो enter नहीं कर पाएगी और जब enter नहीं कर पाएगी तो photosynthesis धंग से नहीं हो पाएगी है And the last factor that affects the productivity of aquatic ecosystem is temperature और कौन से factor है तो जो आखिरी factor है वो हमारा कौन से है temperature The water temperature changes less rapidly than the temperature of air because water has a considerably higher specific heat than air That is larger amounts of heat energy must be added to or taken away from water to raise or lower its temperature जो पानी है अगर हम हवा से compare करें तो हवा जो है जल्दी गरम होई जल्दी ठंडी हो जाएगी लेकिन पानी धीरे धीरे गरम होता है और धीरे धीरे ही ठंडा होता है उसका temperature जल्दी से change नहीं होता है क्यों नहीं होता है क्योंकि जो आपका पानी है उसकी specific heat बहुत ज्यादा होती है अब क्योंकि पानी जो है उसका temperature इतनी जल्दी change नहीं होता है इसलिए जो भी उसमें organisms होते हैं उनकी भी आदत ऐसी नहीं होती है कि वो अलग-अलग temperatures में survive करें उनकी भी आदत ऐसी ही बने ही होती है कि वो constant temperature में रहते हैं अब अगर एसा होता है कि पानी का temperature एक दम से बहुत जदाज हो जाता है ठंडा पानी था तो एकदम से बहुत गरम हो घ्रम हो गया या गरम पानी ठंडा हो जाता है तो जो भी organisms, जो पानी में मिल रहे होते हैं, वो survive नहीं कर पाते हैं, वो इस change को adopt नहीं कर पाते हैं, और ultimately क्या होता है, वो सब survive ना करने के बज़ए से उन सब की death हो जाती है, तो ये भी ये productivity को affect करता है, क्या चीज थी ये, temperature, और इसी के साथ में हमारे जितने factors थे, वो complete होत होते हैं, और आज की video की, क्योंकि हमने इतना सब कुछ पढ़ दिया है, हमारा इतना land भी कोई इसका slaves भी नहीं है, तो हम धीरे धीरे इसको complete कर रहे हैं, guys, I hope आपको समझ में आया होगा, interesting लगा होगा, अगर आपको सब समझ में आया है, तो आपको करना क्या है, वीडियो क इसके आगे continue करने के दिये, till then, keep your knowledge rather hunting on.